तो अगर आपका पासपोर्ट एक्सपायर होने वाला है या आपका पासपोर्ट एक्सपायर हो गया है या आपका पासपोर्ट डैमेज हो गया है या आपका पासपोर्ट गुम हो गया है या आपका पासपोर्ट चोरी हो गया है, तो अगर आप अपना पासपोर्ट को दोबारा बनवाना चाहते हैं यानी कि रिन्यूअल करना चाहते हैं तो कैसे रिन्यूअल किया जाता है आज के वीडियो में आपको हम बताने वाले हैं। दोस्तों, बहुत ऐसे लोग होते हैं कि जो लोग सोचते हैं कि रिन्यूअल करते वक्त हमारा जो पासपोर्ट है, अगर ईसीआर पासपोर्ट है, इमिग्रेशन चेक रिक्वायर्ड वाला पासपोर्ट है, तो वो ईसीएनआर पासपोर्ट में कन्वर्ट हो जाए और ये करा लेना भी चाहिए। बहुत ऐसे लोग हैं कि जिसका पासपोर्ट ईसीआर पासपोर्ट है, इमिग्रेशन चेक रिक्वायर्ड वाला पासपोर्ट है, कभी भी कहीं से भी वीजा अगर उनको मिलता है तो सबसे पहले उनको इमिग्रेशन कराने का एक झंझट रहता है। अगर आपका पासपोर्ट ईसीएनआर पासपोर्ट बन जाता है तो आपको इमिग्रेशन का झंझट खत्म हो जाएगा। अगर कोई भी आदमी अगर आपको वीजा देता है तो बस आपको फ्लाइट का टिकट लेकर के उस कंपनी में चले जाना है। चलिए आज के वीडियो में आपको हम बताने वाले हैं कि अगर आपको पासपोर्ट को रिन्यूअल करना है तो रिन्यूअल के लिए अप्लाई कैसे किया जाता है, क्या प्रोसेस होता है। उसके बाद से आपको हम बताएंगे कि अगर आपका पासपोर्ट ईसीआर पासपोर्ट है, अगर आप उसको कन्वर्ट करना चाहते हैं ईसीएनआर पासपोर्ट में तो कैसे होगा, सारे चीज के बारे में आज की वीडियो में आपको हम बताने वाले हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हमारे यूट्यूब चैनल पर अगर आप लोग पहली दफा होंगे तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए कंप्यूटर के स्क्रीन पे।
Indian passport online apply करने के लिए यानी कि रिन्यूअल करने के लिए आपको गूगल सर्च पर जाकर के लिखना है Indian embassy Riyadh Saudi Arab. अगर आप सऊदी अरब से कर रहे हैं तो, अगर आप दुबई से कर रहे हैं तो दुबई लिखेंगे। जिस देश से आप अप्लाई करना चाहते हैं उस देश का जो ऑफिशियल वेबसाइट है इंडिया एम्बेसी का, उस वेबसाइट पर जाकर क्लिक करना है। मैं सऊदी अरब रियाद का वेबसाइट यहाँ पर ओपन किया हूँ। ओपन करके ना है उसके बाद से आपके सामने कुछ इस तरीके से वेबसाइट ओपन हो जाएगा। सबसे ऊपर आपको यहाँ पर कंसुलर नज़र आता होगा, होम एम्बेसी, बगल में कंसुलर। कंसुलर पर क्लिक करना है, पासपोर्ट सर्विस पर क्लिक करना है। ऊपर से सेकंड नंबर पर देखेंगे री इशू ऑफ पासपोर्ट। अगर passport renewal करना चाहते हैं तो उस पर क्लिक करना है, री इशू ऑफ पासपोर्ट। उसके बाद से यहाँ पर एक लिंक मिल जाएगा, इस लिंक पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे आपके सामने लोगो ओपन हो जाएगा सऊदी अरब का। सऊदी अरब का लोगो पर क्लिक करना है। उसके बाद से आपको अगर नया रजिस्टर करना है तो न्यू रजिस्टर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, रजिस्टर वाले ऑप्शन पर। जैसे रजिस्टर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ से एम्बेसी सेलेक्ट करना होगा। इंडिया एम्बेसी जितने भी देश में होगा सारे देश का नाम आपके सामने यहाँ पर ओपन हो जाएगा। अगर आप सऊदी अरब में अपने पासपोर्ट को रिन्यूअल करना चाहते हैं तो यहाँ पर सऊदी अरब सेलेक्ट कर लेंगे, सऊदी अरब रियाद, ठीक है। सऊदी अरब रियाद मैंने सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद से जिसका भी पासपोर्ट आप अप्लाई कर रहे हैं उनका सरनेम, गिवन नेम, उनका date of birth, email ID, उसके बाद से उनका डेट ऑफ बर्थ, उसके बाद से एक यूज़र आईडी यानी लॉगिन आईडी बनाना है, पासवर्ड बनाना है, कंफर्म पासवर्ड करना है। उसके बाद से ये नीचे जो कैप्चा कोड दिया है, इस सारे कैप्चा कोड को पूरा तरीके से अच्छे से फिल करना है, यानी कि इस फॉर्म को अच्छे से बारीकी से आपको फिल कर लेना है। उसके बाद से आपको रजिस्टर्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो मैंने पूरा डिटेल्स यहाँ पर भाई फिल कर देते हैं। फिल करने के बाद हम रजिस्टर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर रहे हैं। डिटेल्स मैंने यहाँ पर फिल कर दिया। नीचे को कैप्चा आएगा, कैप्चा को फिल कर देना है आपको। और कैप्चा को फिल करने के बाद जैसे रजिस्टर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आपके पास रजिस्टर हो जाएगा। जो ईमेल आईडी दिए थे उस पर एक एक्टिवेशन कोड जाएगा। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे एक्टिवेशन कोड आ चुका है। यहाँ से लिंक को एक्टिव करना है तो लिंक पर क्लिक करेंगे। उसके बाद से जो आईडी आपने बनाया था यूजर आईडी, उस यूजर आईडी दे करके यहाँ पर और एक्टिवेट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आपका जो लिंक है वो एक्टिवेट हो जाएगा। आप देखें यहाँ पे एक्टिवेट हो गया, ग्रीन कलर का आ गया। होम पर क्लिक, उसके बाद से अप्लाई फॉर ऑर्डिनरी पासपोर्ट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। यहाँ से न्यू पासपोर्ट या री इशू ऑफ पासपोर्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई फॉर ऑर्डिनरी पासपोर्ट वाले ऑप्शन पर मैं क्लिक किया। अप्लाई फॉर फ्रेश पासपोर्ट और री इशू ऑफ पासपोर्ट, तो हाँ आपको करना है री इशू ऑफ पासपोर्ट अगर रिन्यूअल कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने बहुत ऑप्शन आ जाएगा कि आपका पासपोर्ट डैमेज है या लॉस हो चुका है या एक्सपायर हो चुका है या एक्सपायर होने वाला है। तो जो भी कैटेगरी में आप आते होंगे उस कैटेगरी के सामने आपको क्लिक करना है। उसके बाद से आपको तत्काल चाहिए या नॉर्मल चाहिए वो सेलेक्ट करना है। तो मुझे नॉर्मल चाहिए। उसके बाद 36 पेज वाला ही चाहिए। ये पूरा डिटेल्स मैंने यहाँ पर दे दिया। उसके बाद से नेक्स्ट वाले बटन पर आपको करना है क्लिक। जैसे नेक्स्ट वाले बटन पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने अप्लीकेंट का पूरा डिटेल्स देना होगा जो पासपोर्ट पे आपका है या जो आपके सर्टिफिकेट पे है। तो पूरा सही सही आपको यहाँ पर अपना नाम देना है, गिवन नेम, सर नेम, अपना जेंडर को सेलेक्ट करना है। उसके बाद से आपको यहाँ पर बताना है क्या आपके दूसरे नाम से भी पुकारा जाता है या नहीं पुकारा जाता है, आपका डेट ऑफ बर्थ क्या है, प्लेस ऑफ बर्थ क्या है, ठीक है। ये पूरा डिटेल्स आपको दे देना है। आप ये पढ़ेंगे आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। लेकिन आपको एक बात बता देते हैं मेरे भाई कि ये जो पेज है फर्स्ट पेज में ही आपका ई सी आर और ई सी एन आर वाले प्रॉब्लम आता है। बहुत सारे लोग को अप्लाई करते वक्त समझ में नहीं आते थे। क्वालिफिकेशन वाले ऑप्शन पर आपको देख लेंगे क्या क्वालिफिकेशन है, ठीक है। उसके बाद से नीचे देखेंगे यहाँ पर is applicant eligible for non E C R category, ये पूछ रहा है कि क्या ये अप्लीकेंट जो है जिसका passport apply कर रहे हैं वो ई सी एन आर पासपोर्ट के लिए एलिजिबल है या नहीं है। अगर है तो यस कीजिए, अगर नहीं है तो नो। ये ऑटोमेटिक यहाँ पर नो रहता है, तो आपको यहाँ पर यस करना है, तभी जा कर के आपका जो पासपोर्ट होगा वो ई सी एनआर पासपोर्ट बनेगा। क्या क्राइटेरिया है आपको यहाँ पर क्लिक करेंगे तो जो भी क्राइटेरिया है आपको यहाँ पर दिखाई दे देगा किन किन लोगों का इसी एनआर पासपोर्ट बन जाएगा। ठीक है, जो लोग विदेश में रहते हैं, तीन साल से ज़्यादा रह चुके हैं, अगर वो अपना पासपोर्ट को रिन्यूअल करना चाहते हैं तो उनका हो जाएगा यहाँ पर, तो यस कर दीजिएगा। ठीक है, ये पूरा डिटेल्स मैंने यहाँ पर दे दिया। उसके बाद से यहाँ पर फैमिली डिटेल्स देना है। फैमिली डिटेल्स में मतलब फादर्स का नाम, मदर्स का नाम और वाइफ का नाम अगर देना चाहते हैं दे सकते हैं। उसके बाद से अपना एड्रेस दे देना है, पूरा एड्रेस आपको यहाँ पर फिल करना है, अपना home number, house, district, state, pin code वगैरह, email ID, phone number, police station, पूरा डिटेल्स मतलब जो एड्रेस होता है वो पूरा एड्रेस देना है। प्रीवियस पासपोर्ट जो आपका है उसका पासपोर्ट नंबर, पासपोर्ट कहाँ से इशू हुआ था, कब एक्सपायर हुआ, ये सारे डिटेल्स आपको दे देना है। प्रीवियस पासपोर्ट का मतलब पुराना वाला जो पासपोर्ट है उसका नंबर, उसका इशूइंग डेट वगैरह हर चीज़। ठीक है, यहाँ पर नो करेंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे जो आपका होता होगा। उसके बाद ऑलमोस्ट ये जो आ रहा है आपके सामने, यहाँ पे सबसे ज़्यादा नो हो रहता है। तो हमारे हिसाब से जो है वो मैं नो नो आ रहा है यहाँ मेरे हिसाब से, तो मैं अपने हिसाब से मैं दे रहा हूँ, आप अपने हिसाब से पढ़ लीजिएगा, जो आपका मिलता होगा वो आप यहाँ से यस नो कर दीजिएगा। ऑलमोस्ट यहाँ पर नो ही होता है, नो दे करके ओके करेंगे, नेक्स्ट करेंगे, पासपोर्ट आपका कुछ इस तरीके से बनकर रेडी हो जाएगा। आप यहाँ पर कोई भी चेंजिंग करना चाहते हैं तो बैक जाके चेंज कर सकते हैं। अगर सब चीज़ सही है तो ओके करेंगे, ओके करेंगे। उसके बाद से आपके पास एक रिव्यू का ऑप्शन आ जाएगा, आप इसको एक बार रिव्यू कर लेंगे, सब चीज़ मैच कर लेंगे कि आपके स्पेलिंग में या आपके जो एड्रेस प्रूफ दिए हैं इसमें कोई गलती तो नहीं है। अगर सब चीज़ सही है उसके बाद से प्रोसेस करना है आपको। तो यहाँ से मैं सब कुछ मैच कर रहा हूँ, सब चीज़ हमारा जो मैं फिल किया हूँ सब चीज़ ऑलमोस्ट यहाँ पर सही है। सही अगर है तो आप यहाँ से प्लेस लिख देंगे सऊदी अरब अगर से है तो उसके बाद ओके करेंगे, आपका यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर मिल जाएगा। आप देख सकते हैं एप्लीकेशन नंबर मिल चुका है। उसके बाद से आपको होम वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है प्रिंट करने के लिए। देखिए यहाँ से मैं अप्लाई कर दिया, thank you आ चुका है, एप्लीकेशन नंबर मेरे को मिल गया। होम वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, नीचे जाएंगे तो मेरा नाम शो करेगा। नीचे हम जा रहे हैं, नीचे जाएँ, यहाँ पर ए आर एन नंबर और नाम शो कर रहा है। ए आर एन नंबर के बगल में सेलेक्ट का एक ऑप्शन नज़र आता होगा, तो जैसे सेलेक्ट वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे उसके बाद से नीचे प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर आपको क्लिक करेंगे तो ये देखिए एप्लीकेशन फॉर्म ही है जो बारकोड के साथ में आ चुका है और यहाँ से प्रिंट कर सकते हैं। नीचे आप जाएंगे तो नीचे जैसे जाएंगे तो प्रिंट का ऑप्शन मिलेगा, एप्लीकेशन फॉर्म नीचे जा रहे हैं हम, देखिए यहाँ पे नीचे प्रिंट का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ से आप प्रिंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप अपने एप्लीकेशन को प्रिंट कर सकते हैं या अपने मोबाइल या अपने लैपटॉप में सेव कर सकते हैं। तो हम यहाँ से सेव कर रहे हैं, आपके सामने हम सेव करके दिखा देते हैं और व्हाट्सअप नंबर पर भेज कर भी हम दिखा देते हैं। तो जिनका था उनका नाम मैंने यहाँ पर लिख दिया और उसके बाद से डेस्कटॉप साइड पर हम यहाँ पर सेव कर देंगे। उसके बाद से जा कर के हम व्हाट्सअप पर भेज देंगे। तो जो मैंने तरीका बताया, जिस तरीके से आप लोग चाहेंगे आप लोग अपने आप पासपोर्ट को ऑनलाइन कर सकते हैं, या फ्रेश पासपोर्ट हो या री इशू ऑफ पासपोर्ट हो, यानी कि नया पासपोर्ट बनवा रहे हैं या आप अपना पुराना पासपोर्ट को रिन्यूअल कर रहे हैं, तो इस तरीके से आप लोग घर बैठे आसानी से रिन्यूअल के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं अच्छा लगा होगा मेरा वीडियो। अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much for watching my video.